Hello friends, welcome to my YouTube channel digitech Gyan. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो voter id card है उसको कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे हम अपना part नंबर और serial no को चेक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो जो लोग चैनल में पहली बार आए हुए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कोई भी नई अपडेट आती है आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर में जाना है। यहाँ पर आपको एक ऐप को डाउनलोड करना है जिसका नाम है voter helpline. जैसे ये ऐप आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगी, आपको इसको ओपन करना है। तो आपको यहाँ पर कुछ सेटिंग्स करनी है जिससे कि ये ऐप शुरू हो जाए। तो सबसे पहले आपको यहाँ एग्री पर क्लिक करना है, नेक्स्ट बटन पे जाना है, गेट स्टार्ट पे करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की ऐप है। तो यहाँ पर आप अपना voter card चेक कर सकते हैं, अपना part no चेक कर सकते हैं, serial no चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास Voter नंबर है तो आप अपना सभी डिटेल्स चेक कर सकते हैं, और अगर आपके पास Voter नंबर भी नहीं है, voter card का नंबर भी नहीं है, तो भी आप अपनी सारी डिटेल चेक कर सकते हैं। ये मैं आपको अभी सारी चीज़ बताने वाला हूँ। तो सर्च बार में क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, टच करेंगे, तो आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई देंगी, search by bar code, search by details, search by EPIC number. तो अगर आपके पास अपना Epic Card है, voter id card है, तो आप सर्च बाय एपिक नंबर पर क्लिक करेंगे, टच करेंगे, तो आप यहाँ पर जाके अपनी सारी डिटेल चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सर्च बार में अपना एपिक नंबर कार्ड एंटर करना है। पर अपना Epic Card नंबर एंटर करेंगे तो आपको यहाँ पर अपनी सारी डिटेल्स मिल जाएगी। यहाँ पर आपका name, age, gender, father name, assembly constituency कौन सी है आपकी, पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूंसी कौन सी है आपकी, डिस्ट्रिक्ट क्या है, state, part number, serial number और पार्ट नेम, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर शो हो जाएंगी। तो आप यहाँ पर राइट साइड में चेक कर सकते हैं, यहाँ एरो का बटन दिखाई दिया है। तो आप यहाँ पर अपने इस डिटेल्स को डाउनलोड भी कर सकते हैं। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको एक डाउनलोड की ऑप्शन मिल जाएगी। तो आप अपने जो भी इंफॉर्मेशन है Epic Card की उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। और लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं शेयर बटन बना हुआ है, तो आप इसको अपना कहीं शेयर करना चाहते हैं तो आप इसको शेयर भी कर। तो अगर आपके पास अपना एपिक नंबर भी नहीं है, आपके पास अपना voter card नहीं है, तो अपनी डिटेल के साथ भी आप अपने Epic Card के नंबर की डिटेल को चेक कर सकते हैं, जान सकते हैं। इसके लिए आपको सर्च बाय डिटेल पे जाना है। यहाँ पर आपको अपना name, father name, age, gender, state, district और कंस्टिट्यूंसी को सिलेक्ट करने के बाद सर्च कर। तो जैसे ही वहाँ पर आप अपनी इंफॉर्मेशन को फिल करेंगे तो आपका यहाँ पर सारी डिटेल्स मिल जाएगी। उसी तरह एपिक नंबर की, Epic Card की सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। आपका part no, serial no कौन सा है, असेंबली कंस्टिट्यूंसी कौन सी है, ये सभी डिटेल यहाँ पर मिल जाएगी। इसके अलावा आपका पोलिंग स्टेशन कौन सा है उसका नेम भी यहाँ पर लिखा होगा कि आपकी जो वोटिंग है वो किस स्कूल में या किस एरिया में होने वाली है। तो इस तरह आप अपनी Epic Card की सारी इन्फॉर्मेशन को चेक कर सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर भी डाउनलोड और शेयर बटन बना हुआ है, आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और अगर किसी को शेयर करना चाहते हैं तो वहाँ पर आप शेयर भी कर सकते हैं।
इसके अलावा यहाँ पर और भी काफ़ी सारी ऑप्शंस हैं, जैसे यहाँ पर वोटर रजिस्ट्रेशन है, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आप अपना न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते थे फॉर्म नंबर सिक्स भरना होगा। अगर आपने शिफ्टिंग करनी है असेंबली कंस्टिट्यूंसी से तो फॉर्म नंबर सिक्स भरना होगा। तो इस तरह और भी काफ़ी सारी ऑप्शंस हैं। आपने कोई वोट को डिलीट करना है या रिप्लेसमेंट करना है अपना voter id card, तो यहाँ से भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आपने अगर कोई कंप्लेंट करनी है, ईवीएम के बारे में जानकारी चाहते हैं, इलेक्शन संबंधित जानकारी चाहते हैं, रिजल्ट जानना चाहते हैं या किसी कैंडिडेट के बारे में जानना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर इन ऑप्शंस पर जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि आप अपना पार्ट नंबर, serial no और voter id card को कैसे चेक कर सकते हैं, कैसे देख सकते हैं ऑनलाइन ही। तो दोस्तों, मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट जानकारी वाले वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों, जय हिंद।